दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी न भूलें।
नमस्कार दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत है हमारे Onlyayurveda डॉट कॉम के आज के इस यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों, आज एक नया टॉपिक आपके सामने पेश है और दोस्तों ये डिस्कशन शुरू करने से पहले आपसे एक बार आग्रह है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने से आपको नए अपडेट्स का पता लगता रहता है। और दोस्तों अगर लाइक करेंगे, शेयर करेंगे तो आपके जो मित्रगण हैं वो भी इन वीडियोस का लाभ ले सकेंगे। तो दोस्तों आपसे आग्रह है कि आप लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर लें। और दोस्तों आज का टॉपिक बिना किसी देरी के शुरू करते हैं।
दोस्तों, Belly bloating के बारे में आज हम बात करेंगे। तो अक्सर पेट बड़ा लगता है तो उसको हम मोटापे के साथ जोड़ करके देखते हैं। तो मोटापा तो पॉसिबल है, लेकिन कभी-कभी ऐसा भी होता है कि पेट में सूजन होती है जिसके कारण Belly bloating की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो आज हम ये देखने जा रहे हैं कि Belly bloating है और सूजन की वजह से है तो उसमें क्या किया जा सकता है और Ayurveda ने इसके बारे में क्या बताया है। तो इसमें सबसे पहले कारण देख लेते हैं क्या हो सकते हैं Belly bloating के। अगर सूजन है तो हो सकता है आंतों में गड़बड़ी हो, हार्मोन्स का असंतुलन हो, गर्भाशय का कैंसर हो अगर लेडीज का केस है तो, और गैस की तकलीफ भी हो सकती है। तो पेट में सूजन के उपचार देख लेते हैं दोस्तों, Ayurveda ने हमें क्या बताए हैं। ज्यादा परेशानी की स्थिति में आप बाईं तरफ लेटकर सांस लेने का प्रयास करें और आप 30 मिनट तक पैदल चलने का नुस्खा भी अपना सकते हैं। अपने शरीर के अंगों को मोड़कर उन्हें सुचारू करें, क्योंकि ऐसा करने से रक्त संचार बढ़ता है और आपका दिल तेजी से धड़कता है और गैस शरीर से बाहर निकलती है। ये पेट की सूजन दूर करने का काफी प्रभावी तरीका है। 5 मिनट तक पेट का प्रयोग करके सांस लेने से पेट की सूजन से छुटकारा मिलता है। और ऐसी कई मुद्राएं हैं जिन्हें करने से शरीर में कोई अतिरिक्त वायु है तो वो बाहर निकल जाती है। खाना खाते समय कुछ भी ठंडा पीने से परहेज करें। और दोस्तों पेट की सूजन से आप कैसे बच सकते हैं ये देख लेते हैं। भोजन तभी करें जब आपको पूरी तरह से भूख लगी हो। और सूजन कम करने के उपाय, अगर आपको गैस की समस्या है तो खाने के बाद फल खाने से परहेज करें और खाना खाते समय हर निवाले को अच्छे से चबाएं। खाना खाते समय बात ना करें। खाना खाने के 20 मिनट पहले अदरक में नींबू का रस मिलाकर चबाएं, इससे भी आपको लाभ होना चाहिए और सूजन कम होनी चाहिए। तो दोस्तों ये कुछ पॉइंट्स है जो कि आप फॉलो कर सकते हैं अगर आपको पेट की सूजन की प्रॉब्लम है तो। और ये इन्फॉर्मेशन डिटेल में हमारी वेबसाइट Onlyayurveda डॉट कॉम पर अवेलेबल है, वहां जाकर के आप देख सकते हैं। इन्फॉर्मेशन आपको और भी ज्यादा डिटेल में मिल जाएगी। तो दोस्तों अगर आपको भी Belly bloating की प्रॉब्लम है तो इस पे विचार करें और इसको आजमा के जरूर देखें, आपको निश्चित रूप से इसका लाभ होना चाहिए। और अगर कोई और है जिनको प्रॉब्लम है तो उनके साथ ये इन्फॉर्मेशन जरूर शेयर करें और आपके कोई फीडबैक या कमेंट्स आती हैं तो हमारे साथ जरूर शेयर करें।